आज की यह वीडियो हिंदी काव्य की महासंग्राम होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में चार बड़ी यूनिवर्सिटियों के model paper, question paper Hindi काव्य के इंक्लूडेड है और साथ साथ में वो सारे क्वेश्चन और आंसर आप लोगों के समस्त हम पेश करेंगे जो पिछले सालों में कई बार रिपीटेड है और आपके एक बार इस बार एग्जाम कल या परसों जब भी आपकी परीक्षा होने वाली है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। खास करके जो कि हमारे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के छात्र हैं उनके लिए स्पेशल वीडियो है। बाकी अन्य भी छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है जो कि अन्य यूनिवर्सिटी के हैं उनके लिए भी बहुत ही जरूरी है वीडियो। एंड तक देखेंगे तो गारंटी लेता हूं एक भी प्रश्न आज की इस वीडियो से, आज की इस वीडियो में जो भी मैं प्रश्न बताऊंगा इससे बाहर के एक भी प्रश्न नहीं आएंगे, देख लीजिए आप चाहे। और चलिए वीडियो को बिना देरी को शुरू करते हैं। और ये B.A 1st year के 1st semester के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है जिनका सब्जेक्ट hindi kavya है। ये देख लीजिए, ये दो हज़ार बाईस का मॉडल पेपर है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी की, यानी कि ये 2022 और 23 के सेशन का मॉडल पेपर है, यानी कि पिछले साल का है। तो पिछले साल देख लीजिए किस प्रकार के हिंदी काव्य में क्वेश्चन पूछे गए थे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी में। फिर उसके बाद नेक्स्ट मॉडल पेपर देखेंगे, उसके बाद फिर नेक्स्ट मॉडल पेपर, फिर उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में आने की उम्मीद है वो हम आपको बताएंगे। क्वेश्चन भी बताएंगे, उसका उत्तर भी बताएंगे, ये नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। देख लीजिए ये पिछले साल क्वेश्चन पूछा गया था अति लघुत्तरीय में, ध्यान से देखेंगे सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अति लघुत्तरीय में पहले प्रश्न पूछा गया कि हिंदी साहित्य के आदिकाल के लिए प्रयुक्त विभिन्न अन्य नाम एवं नामकरण करने वाले विद्वानों के नाम लिखिए। यह क्वेश्चन ये कह रहा कि आदिकाल के और भी बहुत सारे नाम हैं, जैसे कि वीरगाथा काल, ठीक है, वीरगाथा काल है, और साथ साथ में इसके अन्य नाम है जैसे कि बहुत लोगों ने इसको चरण काल कहा है, ठीक है। इसी तरह बहुत सारे विद्वानों ने अलग-अलग इसके नाम दिए हैं, आदिकाल, चरणकाल, वीरगाथा काल, ठीक है। तो उन्होंने ए, किस हिसाब से इसका नाम दिया है और उनका नाम देने वाले कवि, यानी कि आदिकाल को जैसे कि वीरगाथा काल किसने कहा है, चरणकाल काल, चरणकाल किसने कहा है, ठीक है। तो ये आपको नाम भी लिखना और उनका नाम लिखने वाले या फिर नाम रखने वाले विद्वान का नाम लिखना है, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, इस बार गारंटी है परीक्षा में फंसने की पूरी चांस है, ठीक है। इसका उत्तर आपको अभी डिटेल में अच्छे से नीचे पीडीएफ में उपलब्ध है, लेकिन पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में आने के चांस है। सूफी काव्य धारा की प्रमुख, प्रमुख विशेषताएं यानी कि मुख्य विशेषताएं, कई बार परीक्षा में भी क्वेश्चन रिपीटेड है और इस बार भी उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है, क्योंकि पिछले साल 2022 और 23 में पूछा जा चुका है क्वेश्चन, ठीक है, तो 23 और 24 में भी आने की उम्मीद है। अगला क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग के किन्हीं छह साहित्यकारों के नाम लिखे। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि द्विवेदी युग के किन्हीं छह रचनाकार लेखकों के नाम लिखना है, ठीक, कवि के नाम लिखना है। तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। द्विवेदी युग से जुड़ा क्वेश्चन एक पक्का फंसेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, कवि विद्यापति को किन किन उपाधियों से पुरस्कृत किया गया या फिर विभूषित किया गया है, ठीक है। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। हम आपको वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास करेंगे जो आपके एग्जाम में इस बार आने की संभावना है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि प्रमुख कवि तुलसीदास जी की प्रमुख छह रचनाओं का नाम लिखिए। तो तुलसीदास जी की बहुत सारी रचनाएँ हैं, आप लोग जानते हैं, ठीक है, और उन्हीं छह हालाँकि है बहुत सारी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ छह रचनाओं का नाम लिखना, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इसका भी उत्तर भी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। पहले क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहा हूँ जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ओके। अगला क्वेश्चन है कि अपनी पाठ्य पुस्तक से कबीर का कोई एक दोहा लिखिए। आपके जानकारी के लिए बता दें, ये क्वेश्चन आने की उम्मीद नहीं है, लेकिन कबीर दास जी से जुड़ा कोई ना कोई क्वेश्चन, दो प्रश्न जरूर परीक्षा में आएँगे। आपके जानकारी के लिए बता दें, आपको सलाह दे रहे हैं कि कबीर दास जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा। कबीर दास जी के जो धार्मिक सुधारक हैं प्लस समाज सुधारक हैं, इस विषय पे आपको पढ़ लेना है, ठीक है। इन्हीं में से एक दो दो प्रश्न फंस जाएँगे पक्का, तो करीब करीब आपके 10 से 12 नंबर पक्के हो जाएँगे सिर्फ और सिर्फ कबीरदास जी का पूरा का जीवन जीवन परिचय और इनके जो साहित्यिक जीवन है प्लस इनका समाज सुधारक हैं, धर्म सुधारक हैं, इस पे आप तैयार करना है, ठीक है। सभी प्रश्नों का उत्तर नीचे पीडीएफ में दिया गया है, ना कहीं पे आपको गूगल करना है, ना कहीं पे सीरीज में पढ़ना है, ना कहीं पर आपको क्वेश्चन बैंक में पढ़ना है, सारा का सारा मटेरियल आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक है। और इसी पीडीएफ से भी प्रश्न आएँगे, कहीं अन्य से भी शायद ही एक भी प्रश्न आए, ठीक है, लगभग लगभग यहीं से आएगा नब्बे प्रतिशत तक, ठीक है। अगला प्रश्न है कि घनानंद द्वारा प्रयुक्त किन्हीं पाँच छंदों के नाम लिखिए, तो ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है। अगला प्रश्न बहुत ही पॉपुलर है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी से जुड़ा है। भारतेंदु हरिश्चंद्र की पाँच रचनाओं का नाम लिखेंगे, ये भी महत्वपूर्ण है। धर्मवीर भारती के काव्य संग्रहों का नाम लिखिए, तो धर्म धर्मवीर भारती से जुड़ा ये क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन एक आध क्वेश्चन कभी कदार आ जाता, हमेशा वो भी नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि हमेशा राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी में फंसता ही फंसता है, कि साहित्य में शोध की प्रमुख विधियों का नाम लिखिए या फिर नामों का डिटेल में एक्सप्लेन करिए, ऐसा प्रश्न फंसेगा, ठीक है। तो साहित्य में शोध से जुड़ा क्वेश्चन आएगा पक्का है, ओके। अब आपको खंड बा यानी कि लघुत्तरे में कुछ आपको पैराग्राफ दिए जाएँगे, अवतरण दिए जाएँगे, जिनकी आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। जैसे ये पैराग्राफ दिया गया तो इसके ये किस आपके B.A 1st year के फ़र्स्ट सेमेस्टर के किस लेसन से लिया गया है, ठीक, किस पार्ट से लिया गया है और इसके राइटर यानी कि इसके लेखक कौन है, ठीक है। ये आपको संदर्भ लिखना, प्रसंग में मेन चीज क्या है और व्याख्या में आपको इसका एक्सप्लेनेशन करना है कि मतलब क्या है इस शब्दों का, ठीक है, ये लिखना है। इसी तरह आपको और भी पैराग्राफ दिए जाएँगे, करीब करीब चार से पाँच पैराग्राफ दिए जाते हैं और किन्हीं इनमें से दो पैराग्राफ का आपको संदर्भ सहित व्याख्या करना होता है, जिसके लिए आपको करीब करीब पंद्रह नंबर के करीब दिए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि नाथ साहित्य का संक्षिप्त परिचय दीजिए। नाथ साहित्य से सं, मतलब का संक्षिप्त परिचय पिछले साल पूछा गया था, इस बार आने की कम चांस है तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं।
अगला प्रश्न है कि कबीरदास के काव्य की प्रमुख विशेषताएं, यानी कबीरदास जी की जो रचनाएं हैं, कविताएं हैं, इनमें क्या विशेष है उसके बारे में लिखना। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, हमेशा फंसता है। अगला क्वेश्चन गारंटी वाला है, अमीर खुसरो का साहित्यिक परिचय। अमीर खुसरो के पूरा जीवन का जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय पढ़ लीजिएगा, गारंटी है आपके आठ नंबर पक्के हो जाएंगे। अमीर खुसरो पे जुड़ा दो प्रश्न तो पक्का फंसते ही फंसते हैं, और दो नहीं तो एक तो पक्का आएगा ही आएगा, दो आते हैं ज़्यादातर, ठीक है। अभी आपको दिखाएंगे इस बार जो परीक्षाएं हुई दो हज़ार तेईस और चौबीस में, उसमें क्वेश्चन पूछा जा चुका है, चलिए अभी दिखा रहे हैं आपको। उसके बाद ये इग्नोर कर दीजिएगा, निराला वाला बहुत ही कम आता है, कभी कदार आता है हमेशा। शोध से जुड़ा क्वेश्चन एक आता है, चाहे लघु में आए चाहे दीर्घ में आए, आएगा जरूर। अब खंड सा में आपको दीर्घ उत्तरे बोलते हैं इनको, ठीक है। तो दीर्घ उत्तरे में आपको तैयार कर लेना है कि सगुण भक्ति धारा में तुलसीदास के स्थान को निर्धारण कीजिए। तो तुलसीदास जी से भी जुड़ा क्वेश्चन हमेशा आता है, सगुण भक्ति धारा, निर्गुण भक्ति धारा से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा फंसता है, और तुलसीदास, कबीरदास, ये सब सिंपल क्वेश्चन है जो कि फंसते ही फंसते हैं, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अज्ञेय जी का भी आप तैयार कर सकते हैं, ये भी कभी कभार आ जाता है, ठीक है। तो ये रहा दो हज़ार बाईस और तेईस के सेशन का मॉडल पेपर। अब ये जो अभी ये परसों पेपर हुआ है, ठीक है। ये एक बड़ी यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है रोहिलखंड यूनिवर्सिटी, ठीक है। इसमें भी परसों पेपर हुआ है, ये दो हज़ार तेईस और चौबीस के सेशन का पेपर है, ठीक है। इसमें देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे गए थे और आपकी परीक्षा में कौन कौन से आ सकते हैं। पहला पूछा गया सूरदास जी से संबंधित है कि सूरदास जी के भाषा अधिकार शीर्षक पर निबंध लिखिए। ये न्यू क्वेश्चन है, कभी कदार आता है और ये, ये मतलब पिछले सालों में एक बार भी नहीं पूछा गया है। रामचंद्रिका, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि रामचंद्रिका बहुत ही बड़ा महाकाव्य है जो कि ए, किसका है बताइए कमेंट सेक्शन में, केशवदास जी का है, ठीक है। तो ये बहुत पॉपुलर क्वेश्चन याद रखेंगे, ठीक है, और आ सकता है एग्जाम में। अमीर खुसरो से जुड़ा देख लीजिए, ये अभी दो हज़ार बाईस और तेईस के सेशन में भी पूछा गया था और ये तेईस और चौबीस में पूछा गया, देख लीजिए आपके समस्त उत्तर है। रीतकाल से जुड़ा क्वेश्चन कई बार आ चुका है और रीतकाल से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसेगा। बिहारी लाल जी से जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा एक नहीं। राम भक्ति धारा और कृष्ण भक्ति शाखा से जुड़ा एक क्वेश्चन फंसेगा, ध्यान रखेंगे। केशवदास को कठिन काव्य का प्रेत क्यों कहा जाता है, ठीक है, कई बार परीक्षा में ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय पूछा गया था, प्रमुख विशेषताएं, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय तैयार कर लेंगे तो आपको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। और कितने तार सप्तक हैं, ठीक है, और अब तक कितने तार सप्तक प्रकाशित हुए हैं, ये क्वेश्चन कह रहा है, ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। ओके, ये अति लघुत्तरे में पूछे गए थे, अब लघुत्तरे में आ जाएंगे, ठीक है। हम, हम लघुत्तरे में देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, ओके। और इन सभी का उत्तर मैंने तैयार कर लिया है, कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं, सिर्फ हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा रहे हैं। अभी हम क्वेश्चन आंसर वाले पीडीएफ की ओर भी चलेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन इग्नोर कर दीजिएगा, अगला आ जाइएगा गोस्वामी तुलसीदास में, कुल गोस्वामी, ये भी इग्नोर कर दीजिएगा, ओके।
और नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि खड़ी बोली हिंदी विकास में अमीर खुसरो के क्या योगदान है, ठीक है। तो मैंने आपको बता रखा है कि अमीर खुसरो जुड़ा एक पक्का आता ही आता है, बाकी दो भी हो जाते हैं कई कई बार जब परीक्षाएँ होती है। तो देखिए दो प्रश्न पूछे गए हैं इसी बार 2023 और 24 के सेशन में अमीर खुसरो जी से जुड़े, ध्यान रखेंगे। और ये क्वेश्चन देख लीजिए, ऊपर भी पूछा गया था 2022-23 में और 23 और 24 में भी पूछा गया, हिंदी साहित्य के काल विभाजन के आधार स्रोत बताइए, मतलब कि हिंदी साहित्य के काल विभाजन करना, ये भी बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा फंसता है, ठीक है। अब दीर्घ उत्तरे की ओर आ जाएंगे, दीर्घ उत्तरे में देख लेते हैं कौन कौन से प्रश्न पूछे गए थे। कबीरदास जी फिर जुड़ा क्वेश्चन पूछा गया था कि भैया कबीरदास जी का चिंतन लोकोत्तर तथा फिर भी ये समाज को संस्कृत करने की अद्भुत क्षमता रखते हैं, मतलब कि एक प्रकार से समाज सुधारक है और समाज को एक अच्छे न्यू में डाल सकते हैं, एक अच्छी कला से लोगों को, ठीक है, उजागर कर सकते हैं, उनको नई दिशा दिखा सकते हैं। तो ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इनसे जुड़ा क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि हमेशा फंसता, एक भी ऐसी परीक्षा नहीं गई है जिसमें कबीरदास जी से जुड़ा क्वेश्चन ना आया हो हिंदी काव्य में। इनका जीवन परिचय, इनका साहित्यिक परिचय और इनका धर्म, धार्मिक और मैंने जो बताया आपको समाज सुधारक, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, पक्का तैयार हो जाए, आपको पक्का क्वेश्चन फंस जाएगा। अगला कि रीतबद्ध, शीतबद्ध एवं रीतमुक्त, इनमें से एक क्वेश्चन फंसेगा, हो सकता है तीनों आ जाए, लेकिन एक तो पक्का हंड्रेड परसेंट श्योर है, very very important, top level का क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। ओके, उसके बाद इस भी, इसमें भी आपको कुछ पद्यांश दिए जाएंगे, कुछ पैराग्राफ दिए जाएंगे, जिनकी आपको संदर्भ सहित व्याख्या अपने अनुसार करनी है, ठीक है, याद रखेंगे। तो इस प्रकार आपका मॉडल पेपर दिया गया था 2023 और 24 का, ठीक है, M J P R U का, यानी कि बरेली यूनिवर्सिटी का। ओके, अब अगला मॉडल पेपर है, ये शायद rajju bhaiya university का है, मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन इसी बार, इसी, इसी वर्ष का है, 2023-24 का, आप देख ही सकते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए कौन-कौन से क्वेश्चन पूछ, पूछे जा सकते हैं आपकी परीक्षा में, ठीक है। इस मॉडल पेपर से हमने सोचा कि आपको पिछले साल का मॉडल पेपर और इस साल जितने भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं हुई हिंदी काव्य की, उसका पेपर, मॉडल पेपर आपको प्रस्तुत कर दें, क्वेश्चन पेपर प्रस्तुत कर दें, ताकि आप उनको तैयार करके एग्जाम में जाएं और आप टॉप करके आएँ, ठीक है। हमें पूरी उम्मीद है, हमने उस हिसाब से सारे क्वेश्चन और मॉडल पेपर तैयार किए हैं कि आप परीक्षा में सत्तर में, सॉरी, पचहत्तर में सत्तर नंबर तो ला ही पाएँ, कम से कम पचहत्तर में सत्तर नंबर तो पक्के, उस हिसाब से तैयारी हमने आप सभी की मतलब कि करवाने का प्रयास किया है और उसमें उस हिसाब से क्वेश्चन रखे हैं, ठीक है। अब आते हैं इस मॉडल पेपर में, देख लीजिए कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। पहला क्वेश्चन ये कभी कदार आता है, परमाल रासो किसकी रचना तथा इसको किस नाम से जाना जाता है, इग्नोर कर दीजिएगा, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। कबीरदास जी का जन्म मृत्यु आप सभी अच्छे से जानते हैं, जीवन परिचय तैयार कर लेंगे, उसी में आ जाएगा। रीतकाल के प्रमुख कवि के नाम, रीतकाल की प्रमुख विशेषताएं, ठीक है, ये आप तैयार कर लीजिएगा। रीतकाल की प्रमुख विशेषताएं या फिर प्रवृत्तियां और इस काल के प्रमुख कवियों के नाम। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रिय प्रवास कब प्रकाशित हुआ तथा इसके रचनाकार, ये इग्नोर कर दीजिएगा, इतना महत्वपूर्ण नहीं। केदारनाथ वाला भी क्वेश्चन इग्नोर कर दीजिएगा, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं। बाकी 2023-24 में पूछा गया, अगर आपके पास टाइम है तो बेशक तैयार भी कर सकते हैं, ठीक है। गजानन माधव मुक्तिबोध को किन्हीं दो रचनाओं के नाम लिखिए, ये भी इग्नोर कर दीजिएगा। भारतेंदु युग के दो प्रमुख कवि पूछा गया, हालांकि आपको तैयार कर लेना भारतेंदु युग के किन्हीं चार कवियों के नाम, ठीक है। यहाँ पर दो पूछा गया, ये पॉपुलर क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार रिपीटेड है, ध्यान रखेंगे। तुलसीदास की तीन रचनाएं, ऊपर क्वेश्चन अभी मॉडल पेपर जो था 2022 और 23 का, उसमें छह रचनाएं पूछी गई थी, इसमें तीन पूछी गई, लेकिन आपको सिंपल सा कम से कम छह तैयार कर लेना है, कम से कम क्या कितने तैयार कर लेना, छः, ताकि प्रश्न आए छः कि भैया तुलसीदास की छः रचनाएं बताए तो आप छः लिख दें, अगर क्वेश्चन आए कि चार आए, चार रचनाएं लिखिए तो आप चार लिख देंगे, तीन आए तो तीन लिख दीजिए, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा छः तैयार करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रीत मुक्त धारा के चार कवि, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य के किन्हीं दो इतिहास ग्रंथों के नाम लिखिए, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, मतलब कि कभी कदार था, हालांकि ये महत्वपूर्ण है लेकिन ये परीक्षा में कम पूछा जाता है, ठीक है। और ये सारे जो क्वेश्चन है हम आपको बता रहे हैं आज की इस वीडियो में, ये सिर्फ और सिर्फ आपके B.A 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के लिए ही नहीं महत्वपूर्ण है, बाकी ये आपके आगामी वाले जो आप लोग प्रतियोगी परीक्षा हैं या फिर किसी कंपटीशन के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी रेलवे बैंकिंग किसी भी आप लोग कोई भी तैयारी कर रहे हैं, टीचिंग करेंगे आगे चल के, ठीक है, बीएड करेंगे, ठीक है, या फिर आप लोग ठीक टीटी करेंगे, कुछ भी परीक्षाएं आगा, आगे आप कुछ भी तैयारी करेंगे तो उन सभी के लिए भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि भाई आप लोग को मालूम है कि हिंदी तो हिंदी होती है, हिंदी में लगभग लगभग वही क्वेश्चन होते हैं, बस थोड़ा एडवांस में पूछे जाते हैं बस, ठीक है। कबीरदास जी तो एक ही है, ठीक है, उनका जीवन परिचय जो है वो एक ही है, अलग तो है नहीं। तो इसी प्रकार ये आपके आगामी परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण अगर कुछ भी तैयारी करेंगे तो, ठीक है। अब इस मॉडल पेपर में भी कुछ आपको पैराग्राफ दिए जाएंगे जिनकी आप लोगों को क्या करनी है, संदर्भ सहित व्याख्या करनी है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर संदर्भ सहित व्याख्या वाले कुछ पैराग्राफ दिए गए हैं, इनको देख लेना है। और संदर्भ में आप सभी को मालूम है, आपने आठवीं नौवीं क्लास से लिखते आ रहे हैं तो संदर्भ तो मालूम होगा किस तरह लिखा जाता है, ठीक है, ओके। चलिए पैराग्राफ वाला हम मेन पॉइंट पकड़ देख रहे थे, अब ये वाला आप देख लीजिएगा, ठीक है, मतलब कि पैराग्राफ वाला इसको हम इग्नोर करते हैं क्योंकि भाई ये फिक्स तो है नहीं कि यही आएगा, क्वेश्चन तो फिक्स होते हैं कि भैया यही आएगा, लेकिन जो ये संदर्भ सहित व्याख्या वाला पोर्शन होता है फिक्स नहीं होता, ये हमेशा बदला करता है, ठीक है। तो ये आप अपने अनुसार तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी कुछ जाएंगे तो आपको वहाँ पर आर एम एल यू भी तो थोड़ी बहुत हेल्प भी हो जाती है, वहाँ पर हो जाएगी, मुझे विश्वास पूरा है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र, देखिए ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ये आपके देखिए 2022 और 23 में पूछा गया था, 23 और 24 में पूछा गया था, अभी ऊपर एम जे पी आर में ये देखिए एक यूनिवर्सिटी है, इसमें भी ये प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, इस पर आपको जरूर फोकस करना है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का पूरा का पूरा जीवन परिचय तैयार कर लेना, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अभी देखिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, अभी नीचे पीडीएफ है उसमें मिल जाएगा।
पद्मावत, ठीक है, ये कभी कदार आता है, ठीक है। अमीर खुसरो जो कि हमेशा आता है, देख लीजिए तीनों मॉडल पेपर में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। पंत ये वाला इग्नोर कर दीजिएगा। रीतिकाल की प्रमुख प्रवृत्तियाँ तैयार कर लीजिएगा, कई बार परीक्षा में आ चुका है, इस बार भी आएगा, ठीक है। अब दीर्घ उत्तरे में देख लेते हैं। दीर्घ उत्तरे का पहला ही प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण, भक्ति काल की विशेषताएं, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। तुलसीदास जी का जीवन मैंने बता ही रखा, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। निराला की काव्यगत विशेषताएं ये आप चाहें तो पढ़ सकते, इग्नोर कर सकते। और शोध का अर्थ एवं परिभाषा बताते हुए उसकी प्रवृत्तियाँ बताइए, शोध रिसर्च, ठीक है, सर्च, ये पॉपुलर क्वेश्चन, ये राम मनोहर लोहिया यूनिवर्सिटी में ज़्यादा आता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। यहाँ पर आपको तीन बड़े विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी के मॉडल पेपर हमने प्रस्तुत किया। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की सीरीज की ओर, पीडीएफ की ओर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भैया, तार सप्तक से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा आता है, तो तार सप्तक के बारे में थोड़ा जानकारी ले लेते हैं क्योंकि ये फंसता ही फंसता है, ठीक है। अज्ञेय के कितने सप्तकों का प्रकाशन तथा ये भी बताइए कि तार सप्तक में कितने कवि की कविताएं संकलित हैं। जो ये तार सप्तक नाम सुने हैं, ये जो हमारे अज्ञेय जी हैं, जिनका नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय, इन्होंने तार सप्तक की रचना की है। तो कितने तार सप्तक हैं और उनकी रचना किस वर्ष हुई उसके बारे में परिचय दीजिए, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे। तार सप्तक जो पहला तार सप्तक है वो 1943 को मतलब कि प्रकाशित किया गया था। दूसरा तार सप्तक जो है वो 1951 को, पहला 1943 को, दूसरा 1951 को, और तीसरा जो तार सप्तक है वो उन्नीस सौ उनसठ को प्रकाशित किया गया था। और जो चौथा चार मतलब तार सप्तक है ये उन्नीस सौ उन्यासी में प्रकाशित किया गया, ठीक है। और तार सप्तक के अंतर्गत सात कवियों की कविताएँ संकलित हैं, इनके नाम इस प्रकार हैं, ध्यान से सुनेंगे। तार सप्तक में कितने कवियों के रचनाएँ या फिर कविताएँ संकलित हैं, तो इस बात को ध्यान रखेंगे सात, ओके, जिसमें से भूषण जी हैं, ठीक है, भूषण अग्रवाल जी हैं, प्रभाकर जी हैं, ठीक है, गिरजा कुमार माथुर जी हैं, रामविलास शर्मा जी हैं और हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय जी हैं, ठीक है। तो ये चार प्रमुख कवि हैं जिनकी कविताएँ संकलित हैं तार सप्तक में। और तार सप्तक कितने हैं ये आपको परिचय चला, और वो कौन-कौन से सन में प्रकाशित हुई उनका परिचय आपको पता चला, ठीक है। तो ये प्रश्न कई बार आ चुका है और इस प्रश्न पे आपको जरूर फोकस करना है। वेरी वेरी यानी कि टॉप कैटेगरी का क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन भी है, उसका उत्तर है। आगे इस वीडियो में, इस पीडीएफ में जितने भी क्वेश्चन दिखेंगे उसका उत्तर उसके सामने दिखेगा। अब आपको कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है। ऊपर जितने भी मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर मैंने आपको बताया, उसमें जो जो भी क्वेश्चन दिए गए उन सभी का उत्तर इसी पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक है, ओके।
अगला प्रश्न है कि अज्ञेय की प्रयोगवादी रचनाओं का नाम लिखिए, यानी कि अज्ञेय जी की प्रमुख रचनाएँ बताइए और वो किस सन में प्रकाशित हुई वो बताइए। तो अज्ञेय जी की एक रचना जिसका नाम है, ठीक है, इत्तेलम, जो कि 1946 में प्रकाशित हुई। हरी घास पर क्षण भर, ठीक है, हरी घास पर क्षण भर ये उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है, बावरा अहेरी सन उन्नीस सौ चौवन में। इसी तरह इनकी बहुत सारी रचनाएँ हैं जो कि उसके सामने उसका सन भी लिखा कि किस सन में प्रकाशित की गई, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। प्रयोगवाद प्रयोगवाद से भी जुड़ा क्वेश्चन आ जाता है कि अज्ञेय प्रयोगवाद के अग्रदूत हैं, तो इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन भी बहुत पॉपुलर है जो कि कामायनी का है, ठीक है। ये हमारे प्रसिद्ध कवि जयशंकर प्रसाद जी की रचना है कामायनी, जो कि बहुत ही पॉपुलर हुई है। कामायनी को छायावाद की सर्वोत्कृष्ट रचना क्यों कहा जाता है, यानी कि छायावाद जो युग है इसमें सबसे जो पॉपुलर या सर्वोत्तम जो रचना रही उसका नाम है कामायनी। और कामायनी जो रचना है ये जयशंकर प्रसाद के द्वारा लिखी गई है और जयशंकर प्रसाद की नहीं अपितु हिंदी साहित्य के उत्कृष्ट कृति और छायावादी काव्य धारा की सर्व उत्कृष्ट रचना है। हिंदी साहित्य के प्रबंध काव्यों में परंपरा में रामचरितमानस के बाद कामायनी को ही ठीक है, अन्यतम कृति के रूप में मान्यता प्राप्त है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। यानी रामचरितमानस के बाद अगला जो जिस रचना को बहुत ही पॉपुलैरिटी या फिर जो ज़्यादा प्रसिद्धि मिली है वो कामायनी को मिली है, जो कि जयशंकर प्रसाद जी की रचना है, ठीक है। ये मैं नहीं, हिंदी साहित्य हिंदी काव्य कह रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर बेसिक परिचय कुछ भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म कहाँ हुआ था, काशी में हुआ था, इनके पिता का क्या नाम था, माता का क्या नाम था, ठीक है। और भारतेंदु की दो प्रेम परक रचनाएँ कौन कौन सी थी, तो प्रेम सरोवर, प्रेम माधुरी। भारतेंदु जी को उपाधि हरिश्चंद्र को कब मिली, मतलब कि भारतेंदु जी का जो पूरा नाम है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी है, लेकिन हरिश्चंद्र जी, हरिश्चंद्र जो है ना, इनको एक उपाधि मिली है, ठीक है। तो हरिश्चंद्र जो उपाधि है इनको 1880 में मिली है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसी तरह और भी भारतेंदु जी से जुड़े कुछ क्वेश्चन हैं जो कि आपको पढ़ लेना है। भारतेंदु के नाम पर ही भारतेंदु युग नाम भी पड़ा है, ये भी आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो इस बेसिक से परिचय है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी से जुड़े, ठीक है। घनानंद जी से जुड़ा क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, ठीक है। घनानंद जी की भाषा के बारे में, इनका जन्म कहाँ पर हुआ, ठीक है। तो जन्म लिखा है सत्रह सौ छियालीस में के आसपास हुआ था इनका जन्म, ठीक है। और घनानंद किस बादशाह के यहाँ मीर मुंशी थे, तो ध्यान रखना है घनानंद जी, ठीक है, बादशाह मोहम्मद शाह रंगीले के यहाँ मीर मुंशी थे, ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। घनानंद जी किस संप्रदाय में दीक्षित हुए हैं, तो निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हुए हैं। इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं घनानंद जी की, जिसमें सुजान है, ठीक है, सुजान सागर है, सुजान हित है, प्रेम सरोवर है, ब्रजविलास है, ये कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जो कि आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। घनानंद से जुड़े कुछ बेसिक क्वेश्चन, ओके। और घनानंद का संबंध रीतकाल के किस काव्य धारा से है, तो ध्यान रखेंगे रीत स्वच्छ, ठीक है, रीति स्वच्छंद काव्य धारा है और घनानंद जी रीतकाल के बहुत ही पॉपुलर और प्रमुख कवि हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन बिहारी लाल जी से जुड़े हैं, तो बिहारी लाल जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय के बारे में यहाँ पर जानकारी कि इनका जन्म कब हुआ, कहाँ पर हुआ, ठीक है। इनका जन्म सोलह सौ बावन, ठीक है, ए, मतलब कि संवत सोलह सौ बावन के करीब हुआ था, ग्वालियर में हुआ था, ठीक है। और इनकी जो बचपन है वो बुंदेलखंड में बीता है, ठीक है। बिहारी के प्रमुख आश्रयदाता नरेश का क्या नाम है, तो सवाई राजा जय सिंह थे, ठीक है। बिहारी रीतकाल की किस धारा के कवि थे, तो बिहारी जी रीत रीतकाल के कवि तो थे और ये रीत सिद्ध धारा के कवि थे, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। बिहारी इन्हें सतसई की रचना किसके आदेश पर की, इनकी बहुत ही पॉपुलर रचना जिसका नाम है बिहारी सतसई, बहुत ही पॉपुलर हुई है, ठीक है। और ये इन्होंने राजा जय सिंह के कहने पर या उनके आदेश पर की थी, ठीक है। बिहारी की कितनी रचनाएं हैं, तो बिहारी की एकमात्र रचना सतसई है, इस बात को ध्यान रखेंगे। सतसई किस प्रकार का ग्रंथ है, तो मुक्तक काव्य है, इस बात को ध्यान रखेंगे। कुछ बेसिक क्वेश्चन जो कि फंसेंगे, ठीक है, बिहारी जी से जुड़े। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दास केशव दास जी से जुड़ा क्वेश्चन पढ़ लीजिए। केशव दास कैसे कवि थे, तो केशव दास जी रीतबद्ध कवि थे, ठीक है। और राम राम के चरित्र को आधार मानकर केशव ने किस ग्रंथ की रचना की है, तो रामचंद्रिका की की है, जो कि प्रश्नों पर आया था मॉडल पेपर में, देखा ही होगा आपने। केशव को हृदयहीन किस आलोचक ने कहा, तो रामचंद्र जी शुक्ल जी ने कहा है। कठिन काव्य का प्रेत कस किस कवि का विशेषण है, आचार्य केशवदास जी का है, ठीक है। ये बहुत ही पॉपुलर है, जो कि ऊपर क्वेश्चन पूछा भी गया था, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। केशव जी की कुछ रचनाएं आप पढ़ लीजिएगा, हो सकता परीक्षा में फंस जाए, ठीक है। तो कुछ रचनाएं इनकी हैं, रतन बावनी है, रसिक प्रिया है, ठीक है, नखसिख है, बारह मासा है, रामचंद्रिका है, ठीक है। ये उनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं केशवदास जी की, ओके। पॉपुलर कवि जिनका नाम है मलिक मोहम्मद जायसी, इनसे जुड़े क्वेश्चन कुछ यहाँ पढ़ लीजिएगा। इनका जन्म, इनके गुरु का नाम, ठीक है, और इनकी प्रमुख रचनाएं, इनके ग्रंथ के बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्वेश्चन भी है, उसका उत्तर भी देख लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन कबीर दास जी से जुड़े, तो कबीर दास जी का जन्म के बारे में पढ़ लीजिएगा। इनका जन्म के बहुत सारे मतभेद है, लेकिन जो ज़्यादा पुष्टि हुई वो उन तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में इनका जन्म हुआ है काशी में। ये जी, ये मतलब कि ज़्यादा लोगों ने माना है, ठीक है। तो मुसलमानों के अनुसार कबीर दास जी के जो गुरु हैं, ठीक है, उनका नाम है सूफी फ़कीर शेख तकी, ठीक है। कबीर किस शासक के यहाँ समकालीन थे, ठीक है, समकालीन थे, तो वो कबीर जी सिकंदर लोदी के समकालीन थे, ठीक है। और कबीर को वाणी का डायरेक्टर किसने कहा है, तो ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है। बीजक में कितने भाग हैं, तो बीजक में तीन भाग हैं, साखी शब्द रमैनी, ये इनकी तीन प्रमुख रचनाएं हैं। पहले इनकी मुख्य बीजक है, बीजक में से तीन मतलब कि तीन पार्ट डिवाइड हुए, जिनमें से पहली आ गई साखी, दूसरी सबद, तीसरी रमैनी, ठीक है। तो कबीर की वाणी के संग्रह जो है वो मतलब कि मेन बीजक है, उसके मतलब कि जो भाग हैं वो तीन है, साखी, सबद, रमैनी, ध्यान रखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भी, इनके जीवन परिचय के बारे में पढ़ लेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। कबीरदास जी से जुड़ा पक्का आएगा, ठीक है। लीजिए लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन इस प्रकार कुछ देखने को मिल सकता है कबीरदास जी से जुड़ा। कबीर काव्य में ज्ञान और भक्ति भावना को स्पष्ट करते हुए उन्हें ब्रह्म की अवधारणा पर प्रकाश डालिए, महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है, ठीक है। भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है, जो कि आपको इसको तो जरूर तैयार करके जाना, बाकी आप चाहे थोड़ी देर के लिए इग्नोर भी कर दे, लेकिन इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। कबीर के समय की सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति और धार्मिक और सामाजिक में इन्होंने क्या क्या सुधार किया उसके बारे में पूरा का पूरा परिचय दिया गया है, आप पढ़ लीजिएगा। हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहे हैं और हम उत्तर पढ़ेंगे तो बहुत ही समय ज़्यादा लग जाएगा, घंटों दो घंटों की वीडियो बनेगी, इसलिए आप लोग इसका उत्तर तैयार कर लीजिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके। उसके बाद आपको हम तुलसीदास जी से जुड़े क्वेश्चन आपको दिखा रहे हैं। दास जी से भी जुड़े कई सारे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो तुलसीदास जी के पति का, वो पत्नी का नाम, इनके पिता का नाम, इनके गुरु का नाम पूरा प्रस्तुत है, ठीक है। पिता आत्माराम जी थे, माता हुलसी देवी थी। तुलसीदास के गुरु नरिहर दास जी थे, पत्नी इनकी रत्नावली थी। इनकी प्रमुख रचनाएं जो कि प्रस्तुत हैं, ठीक है। तुलसी के प्रमाणिक जो ग्रंथ की संख्या वो बारह मानी जाती है, जिनके नाम से कुछ इस प्रकार है: दोहावली है, कवितावली है, गीतावली है, राम आज्ञा प्रश्नावली, रामचरितमानस है, विनय पत्रिका है, पार्वती मंगल है, जानकी मंगल है, भैरवी रामायण है, वैराग्य संदीपनी है। इस तरह की बहुत सारी इनकी रचनाएं हैं, ठीक है। ऊपर क्वेश्चन भी आया था कि छह रचनाओं के नाम बताइए, तो आप याद रखेंगे रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली, ठीक है, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, वैराग्य, ठीक है, भैरवी रामायण, इस तरह का आपको याद रखना है, ठीक है। तुलसीदास जी ब्रज भाषा में रचित काव्य ग्रंथों के नाम लिखिए, देखिए कवितावली, कृष्ण, ठीक है, कृष्ण गीतावली, विनय पत्रिका, दोहावली, ठीक है, ये गीतावली, ये इनकी ब्रज भाषा में रचित ग्रंथ है, ध्यान रखेंगे, ओके। और रामचरितमानस कब रचा गया इसके बारे में देख लीजिए। रामचरितमानस की जो रचना है संवत में मानी जाए तो सोलह इकतीस में हुई है और सन की बात करें तो पंद्रह सौ चौहत्तर में शुरू की गई थी रामचरितमानस की रचना, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर कवि जो कि आप, आप लोग आज रामचरितमानस पढ़ते हैं, जानते हैं, ठीक है। तो ये तुलसीदास जी द्वारा रचित है, ठीक है। और किस सन में रचित है? पंद्रह सौ चौहत्तर में, संवत सोलह सौ इकतीस में, ठीक है। ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सूरदास जी से जुड़े कई सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे आपकी परीक्षा में। सूरदास जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय, पूरा का पूरा इनका जन्म कहाँ पर हुआ, इनकी रचनाएं जो हैं वो सब पूरी यहाँ पर प्रस्तुत हैं, आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो कि परीक्षा में कई सारे मतलब कि दो एक दो क्वेश्चन पक्का फंसते हैं, मतलब ज़्यादातर दो फंसते हैं, लेकिन एक तो पक्का आएगा ही आएगा अमीर खुसरो से जुड़ा। और अमीर खुसरो जो है ध्यान रखेंगे हिंदी के प्रथम कवि माने जाते हैं। अगर कहा जाए कि हिंदी के प्रथम कवि कौन है तो आपको वहाँ पर लिखना है कि अमीर खुसरो हिंदी के प्रथम कवि माने जाने वाले हैं, मतलब कि यही माने जाते हैं। इनका जो जन्म है वो बारह सौ तिरपन ईस्वी में आधुनिक उत्तर प्रदेश के जिला एटा के पटियाली नामक ग्राम में हुआ था। ठीक है, पूरा परिचय पढ़ लीजिएगा। और अमीर खुसरो द्वारा रचित कुछ ग्रंथ है जो कि आपको यहाँ पर ध्यान से पढ़ लेना है। ये कई वर्गों में डिवाइड किए गए हैं, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और टॉप लेवल का तैयार कर जरूर करके जाइएगा। ठीक है, क्वेश्चन विद्यापति जिस पे जुड़े क्वेश्चन आ सकते हैं आपकी परीक्षा में, इसको भी आपको ध्यान देना है। द्विवेदी युग, छायावादी युग, ठीक है, नई कविता, ठीक है, ये सब आपको देखने को मिलेंगे परीक्षा में एक आध दो क्वेश्चन। भारतीय हिंदू युग, आधुनिक कविता, रीत मुक्त, अष्टछाप के कवि जो कि मैं आपको बता ही रखा हूँ, अष्टछाप के कवि कई आठ हैं, ठीक है, जो कि आपको तैयार कर लेना है, रीतबद्ध, ठीक है, और कृष्ण भक्ति शाखा, निर्गुण भक्ति काव्य धारा, ठीक है, कृष्ण भक्ति शाखा, राम भक्ति शाखा, निर्गुण और सगुण, ये आपको पढ़ लेना, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी जो रीतकाल के नामकरण की विवेचना कीजिए, रीतकाल से संबंधित क्वेश्चन फंसेगा, ध्यान रखेंगे, रीतकाल के कवि आपको पढ़ लेना है, ठीक है। ये पूरी की पूरी जो पीडीएफ है कितने पेज की आपको पता है, ये अड़तीस पेज की पीडीएफ है, जिसमें सारे के सारे पिछले साल के मॉडल पेपर, इस साल के मॉडल पेपर जो यूनिवर्सिटी में पूछे गए क्वेश्चन आंसर पूरी आपको उपलब्ध मिल जाएगी। तो ये आप डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा, इसी में से सारे क्वेश्चन आएंगे और कहीं से कुछ बाहर का नहीं आएगा। ये पीडीएफ आपको Telegram, व्हाट्सअप दोनों पे मिलेगी, जो छात्र हमें मैसेज करेंगे। कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।